शाम के वजरेश चयार और शीम बहुत दिनों से बोल रहा था कि भी हम उझे बाइक चलाएं तो जैसा कि आपने लास्ट व्लॉग में देखा और आज सुब्बी मेला फंडी को हम लोग गए दे बाइकार शीम से चलाई थी तो भी फाइनली मैं बोलो चला चंडे वैसे बात म करता है हाँ तो जोड़े अच्छे से अच्छे से मेरा पहला ओफिश्यल मोटर व्लॉग तो बस अभी चलता है चले क्या दीरे दीरे चलाना है मुझे पहली बाद चला रहा हूं मला बाइक तो चलाता हूं लेकिन क्या पहली चला रहा हूं तो बस अभी चलते हो और पहला स्टाप क्या इसका हवा कम है लाश कप कि दे दस-पंदरा दिन पहले जब चलाई दी तब हवा भी इसकी कमी थी तो बस अभी हवा बर्वात है सबसे पहले अब देख सकता है तो कि परस्टनली मला बाइक से जादा मला गाड़ी से जादा बाइक कि लगते क्योंकि इसमें क्या खली लेफ्ट और राइड ध्यान देना पड़ता वार बलो कॉम्पाक्त है काली आगे पीचे देखेंगे तो भी चलेगा और गाड़ी में क्या इतनी बड़ी गाड़ी पुरा ध्यान रखना उपसे अंदाज क्या आगे जे कहीं टच हो नहीं हो पीछे जे को ना रहा है बहुत मगजमारी है यह इजी है मलब गाड़ी से और फास्ट भी है कहीं भी जाना है मलब ट्राफिक इसको लगता नहीं है क्यांट क्लक्वाइज द्रीव युमानाइज वागें रेड रोड पे एक नंबर रोड यह तो बहुत अच्छा रोड़ा कि आप स्पीड लिमिड़ा तो कम ही चलाते है अपन देखें अवासामने बोड़ाया अब विक्तुरिया ग्राउंड तक आया थे और यहां तो गया उनके फ्रेंड के साथ यहां पर सामने ही है वह स्नूकर खिलने वागिया और अभी आएगा और 723 को है अपना नेशनल एंथम तो देखने में मतलब टीवी देखें में एक्दम चालू कर लिया सामने और बस एक्साइट हो कभी इंडिया पाकिसान का मैच चालू और बहुत एक्दम सोच रहो कि मतलब विराट कुलिया अच्छा खेले और बागी सब अच्छा खेले और लुए बढआ बागी आज रन मारें बस विराट कुलियाज रन मारे नजाएब वक्रीजाड पर हमसे कों से सम क्ले को न और गह तो छी क्रणिय इस से चिली गार्लिक tá 102 क्या जिक का मसाला ज कग्रीए पानी ठीका बटर मासाला हमक्री आप मैं च्को एंज्धा नग यहां से दूर भी है पचास साट मिनेट दूर संडे के कारण आपे बहुत भीड रहती है और बहुत ही अच्छा आपे चाइनीज वगरा मिलता है पर एक्चुली वही यह चंडे इसले नहीं मिला तो पास्ट तू थाउसंद येज लेते हैं हां अर्दिक हां अर्दिक टे डेड़िक वालु है मालु है अर्दिक पाल्या है जोत्रे फरोस्त है वाप ओलिवा अच्छा कि लापता च्छा किला आजीड आजीता है वाइस मैच होगा है खतम और इंडिया जीता है अर्दिक पांडया मालब बहुत ही मालब लाश में ऐसा लग रहा था कि पाकिसान जी सकती है पर जो तीन चौक है कंटीनि उसके बाद मालब उमीच जगे कि बहुत ही शानदर और मज़ा है देखा कि आपने मालब किस तरह से अर्दिक आपने मालब बहुत मज़ा आया और व्लोग को एंड करते है तो मिलते आप अगले व्लॉग में तब तक लिस्टे सब्सक्राइब करते हैं